Hello friends, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम लेकर आए हैं इस वीडियो में English grammar का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक voice. दोस्तों, voice के बारे में मैं आप लोगों को ना तो परिभाषा बताऊंगा, ना डिफिनेशन बताऊंगा, ना इसका हिंदी बताऊंगा, डायरेक्ट पॉइंट पर आऊँगा। वो पॉइंट ये होगा कि आप क्लास 8 के स्टूडेंट हैं या फिर 9th के स्टूडेंट हैं, 10th के स्टूडेंट है, 11th के स्टूडेंट हैं, 12th के स्टूडेंट है, या फिर आप कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम का तैयारी करते हैं। दोस्तों, मैं आप लोगों को जैसे बताऊंगा, यदि उस वीडियो को आप लोग शुरू से लास्ट तक देखते हैं, समझते हैं, तो दोस्तों यकीनन आप लोगों को कहीं दिक्कत voice को समझने में नहीं होगा, क्योंकि मैं आप लोगों को जीरो लेवल से लेकर के हाई लेवल तक बताऊंगा, जिसमें आप लोगों को अपने अपने क्लास के हिसाब से आपको कहीं दिक्कत voice में नहीं होगा। और यह voice का पहला वीडियो है दोस्तों, ये voice का क्या है, पहला वीडियो है और बिल्कुल बेसिक लेवल से मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। कोई डिफिनेशन नहीं लिखाऊंगा, कोई ऐसा रूल्स नहीं लिखाऊंगा जिससे कि आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा याद करना पड़े, आपको बिल्कुल याद नहीं करना पड़ेगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरुआत करते हैं, बट उससे पहले यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जब भी मैं वीडियो को अपलोड करूंगा तब तो आपके पास नोटिफिकेशन जाएगा, और नोटिफिकेशन जाएगा तब तो आप voice का तैयारी कीजिएगा बिल्कुल जीरो लेवल से हाई लेवल तक। अगर नोटिफिकेशन ही नहीं जाएगा तो आप लोग कैसे तैयारी करेंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबाना पड़ेगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरुआत करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आप ये समझ लीजिए, मैं आपको छोटा सा एक एग्जाम्पल देता हूं, उसके बाद मैं आपको ट्रिक बताऊंगा। जैसे ही हेल्प्स मी, ये एक है voice. आपको कुछ नहीं समझ में आता है, कोई बात नहीं, मैं आपको पूरा बताऊंगा। पहले आप इसको ध्यान से देखिए, जो जो मैं आपको कहता हूं वो करना है। ये ट्रिक नहीं है, मैं आपको जनरली बता रहा हूँ। ये क्वेश्चन एग्जाम में आपको दे देगा, ये हमेशा आपको दे, दोस्तों इसमें देख लीजिए, क्या इसमें कहीं पे बी वाई बाई लगा हुआ है? नहीं लगा हुआ है, ठीक है। और दोस्तों, क्या इसमें कहीं पे वर्ब तीसरा रूप है? तो नहीं है। तो इस स्थिति में आपको जनरली एकदम बेसिक लेवल में समझ लीजिए कि ये आपका एक्टिव फॉर्म में क्वेश्चन दिया गया है। किस में दिया गया है? एक्टिव फॉर्म में। एक्टिव का spelling A C T I V, active, F का मतलब फॉर्म, एक्टिव फॉर्म में दिया हुआ है। हमको बनाना है इस क्वेश्चन को पैसिव फॉर्म में। किसमें? पैसिव फॉर्म में। तो दोस्तों पैसिव फॉर्म में बनाने के लिए क्या करते हैं, देखिए इसका लास्ट वाला को हम पहले लाते हैं आई में, क्योंकि दोस्तों आपको ये याद रखना है, अगर लास्ट में मी है तो अगर शुरुआत में आएगा तो वह आई बन जाएगा, अगर शुरुआत में आई है और लास्ट में जाएगा तो मी बन जाएगा, ये याद रखना है, ठीक है। इसके बारे में मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा, पहले समझ लीजिए। इसके बाद लगाते हैं I am, help का तीसरा रूप हो जाएगा हेल्प्ड बाय, और हो जाएगा यहाँ पे हिम, क्योंकि ही का लास्ट वाला होता है आपको हिम और हिम का शुरुआत वाला होता है आपको ही। ये सब नहीं समझते हैं, कोई बात नहीं है, मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, बताने वाला हूं। ये भी नहीं समझ रहे हैं, कोई बात नहीं है। चलिए अब रूल्स स्टार्ट होता है। रूल्स ये स्टार्ट होता है दोस्तों, सिंपल प्रेजेंट टेंस के बारे में समझिए। अगर आपको टेंस की कोई जानकारी नहीं है तो दोस्तों बहुत जल्द टेंस का वीडियो बिल्कुल शुरुआत से आने वाला है, टेंस का सीरीज स्टार्ट होने वाला है, इसलिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना पड़ेगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना पड़ेगा। तो दोस्तों टेंस के बारे में यहाँ नहीं, हम voice के बारे में पढ़ रहे हैं, यानी कि simple present tense, simple present tense. अब ये सिंपल प्रेजेंट टेंस के बारे में कैसे समझेंगे तो वो समझिए। अगर आपको लिखा इस तरह से मिल जाए, सब्जेक्ट प्लस भी वन या भी फाइव प्लस ऑब्जेक्ट, अगर आपको ये मिल जाए तो आपको समझ जाना है ये सिंपल प्रेजेंट टेंस है। अगर voice बना रहे हैं तो दोस्तों इसको समझेंगे एक्टिव फॉर्म में। अगर आपको subject plus V one plus V one या भी फाइव प्लस ऑब्जेक्ट अगर ऐसे दिया रहता है तो आपको एक्टिव फॉर्म में समझ जाना है सिंपल प्रेजेंट टेंस का। और इसका पैसिव फॉर्म में बनाने का नियम होगा कुछ इस टाइप से होगा दोस्तों। ऑब्जेक्ट को पहले लिखते हैं, यानी कि object plus is are am plus verb three plus by plus subject, यानी कि इसका शुरुआत वाला पैसिव फॉर्म में लास्ट में जाता है और इसका लास्ट वाला एक्टिव फॉर्म में शुरुआत में आता है। ठीक है, इस टाइप से। जैसे एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, अभी अभी मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया था ही हेल्प्स मी। अब मैं दूसरा एग्जाम्पल देता हूँ, I help, I help you, I help you. तो दोस्तों आप समझिएगा, जो शुरुआत में होता है उसे सब्जेक्ट कहते हैं, प्लस भी वन या भी फाइव यानी हेल्प माने मदद करना होता है। यहाँ पे आपको वर्ब मिलेगा, यानी यहाँ अगर एस और एस नहीं लगा है तो समझ जाना है भी है, और ये आपका दोस्तों सब्जेक्ट हो गया, और ये आपका जो लास्ट में है उसको कहेंगे ऑब्जेक्ट। तो देखिए सब्जेक्ट मिल गया, भी वन या भी फाइव मिल गया, यानी कि वर्ब मिल गया, ऑब्जेक्ट मिल गया। तो बस सिंपल है, ये आपको किस फॉर्म में दिया है, एक्टिव फॉर्म में दिया है। हमें voice में पैसिव फॉर्म में बनाना पड़ता है दोस्तों, किसमें, पैसिव फॉर्म में बनाना पड़ता है। तो बनेगा कैसे, देखिए एकदम सिंपल है। देखिए यहाँ पे पैसिव फॉर्म में कैसे बनाते हैं, ऑब्जेक्ट को पहले लिखते हैं। तो ऑब्जेक्ट यहाँ क्या है, यू, तो यहाँ लिखेंगे यू। ठीक है, अब यहाँ पे इज आर एम की जगह पे क्या लगाना है, तो दोस्तों यहाँ पे लगाना है यू के साथ हमेशा आर लगता है। ठीक है, उसके बाद है दोस्तों ये तो हो गया।
अब भी थ्री लगाना है, भी यहाँ पे है हेल्प, हेल्प का भी थ्री होता है हेल्प्ड। क्या होता है दोस्तों? हेल्प्ड होता है। उसके बाद बाय लगाना है तो लिखेंगे बाय। उसके बाद सब्जेक्ट, देखिए इसमें सब्जेक्ट क्या है, आई। तो दोस्तों आई का लास्ट वाला लिखेंगे यहाँ पे मी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मी। अब ये कहाँ से आता है आपको? आई बदल गया मी में। मैंने अभी अभी आपको बताया कि आई अगर शुरू वाला है तो आई का लास्ट वाला मी लिखना है, क्योंकि यहाँ पे आई देखिए शुरुआत में है, लास्ट में गया तो मी बन गया। जब भी आपको ये लास्ट में मी देखेगा, अगर इस मी को हमें शुरुआत में लिखना हो तो आई लिखना है, ठीक है। अगर इसी को हमें बीच में लिखना हो, कहीं पे भी बीच में, तो दोस्तों माई लिखना है, ठीक है। समझ गए इसके आई के बारे में, केस केस आई के बारे में समझे। तो उम्मीद करता हूँ आपको बहुत ही शानदार तरीका से ये समझ में आ गया होगा सिंपल प्रेजेंट टेंस के बारे में, ठीक है दोस्तों। ये फॉर्मूला आपको एक्टिव फॉर्म और पैसिव फॉर्म का जो फॉर्मूला है वो या आपको याद रखना है, क्योंकि इसके बाद मैं आप लोगों को एक्सरसाइज भी कराने वाला हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को एक्सरसाइज कराने वाला हूँ एक्सरसाइज 55 का। यदि आप लोगों के पास ये किताब है, गौर से देख लीजिए, अगर आप लोगों के पास ये किताब है ऑक्सफोर्ड करेंट English grammar, तो दोस्तों इस किताब को मैं, इस किताब में जितना भी voice दिया है, नरेशन दिया है, सब मैं ख़त्म करके आप लोगों को प्रोवाइड कराने वाला हूं। तो इस वीडियो का, यानी कि इस किताब का दोस्तों मैं एक्सरसाइज 55 बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में दोस्तों मैं आप लोगों को रूल्स बता रहा हूँ, ट्रिक बता रहा हूँ, जिससे कि आप लोगों को कहीं भी दिक्कत बनाने में ना हो, समझ में आए, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग दूसरा रूल्स को देख लेते हैं। दूसरा ये था दोस्तों पहला रूल्स, क्या था पहला रूल्स? सिंपल प्रेजेंट टेंस का। कब समझेंगे? जब भी वन या भी फाइव दिया रहेगा सवाल में, तो समझ जाना है यह सिंपल प्रेजेंट टेंस का ये एक्टिव फॉर्म है, हमें पैसिव फॉर्म में बनाना पड़ता है। तो चलिए अब रूल नंबर दूसरे की ओर बढ़ते हैं। रूल नंबर दूसरा है दोस्तों, गौर से समझिएगा, कहीं जाइएगा नहीं, और वीडियो देखने के बाद ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि कमज़ोर से कमज़ोर स्टूडेंट जो है voice में महारथी प्राप्त कर सके। दूसरा है दोस्तों प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। क्या है? प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस, ठीक है। अब इसका रूल्स क्या समझेंगे? तो दोस्तों इसका एक्टिव फॉर्म होता है, आपको ये समझना है, यानी सवाल कैसे रहता है। तो दोस्तों कुछ इस टाइप से, subject plus is, is R M plus V four plus object, ये दिया रहता है सवाल में, ठीक है। अब हमें बनाना है इसे कैसे, पैसिव फॉर्म में बनाना है। कैसे बनाएंगे? तो यहाँ लिखेंगे object plus is are am plus being plus V three plus by plus subject. तो दोस्तों ये रूल्स है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का। एक एग्जाम्पल देखिए मैं आप लोगों को बताता हूँ, बहुत ही शानदार तरीका से समझ में आएगा। जैसे I am eating a mango. अब दोस्तों वर्ब फोर का मतलब होता है आपको आईएनजी कहीं पे दिखे। तो देखिए आईएनजी दिखा, आईएनजी दिखा कि नहीं दिखा, इस पूरे सवाल में आपको आईएनजी दिखा तो समझ जाइए वर्ब फोर है और उससे पहले एम लगा हुआ है, इज आर एम। तो दोस्तों जो शुरुआत में होता है उसको सब्जेक्ट बोलते हैं, तो ये हो गया सब्जेक्ट। इज आर एम में से कोई एक चीज़ है। उसके बाद वर्ब फोर में देखिए ईट मतलब खाना और इसका वर्ब फोर I N G लगा दिए तो ईटिंग हो गया वर्ब फोर, तो ये हो गया वर्ब फोर और ये जो बच गया वो आपका हो गया ऑब्जेक्ट। तो दोस्तों देखिए एक्टिव फॉर्म में ये है, एक्टिव फॉर्म में ये सवाल दिया हुआ है आपका, इसे हमें बनाना है पैसिव फॉर्म में। तो कैसे बनाएंगे, पैसिव फॉर्म का रूल्स क्या है, ये है ऑब्जेक्ट, तो पहले ऑब्जेक्ट में लिखना है ए मैंगो है तो लिखेंगे ए मैंगो, ठीक है। उसके बाद इज आर एम लगाना है तो यहाँ लिखेंगे इज, क्योंकि ए मैंगो है तो इज लगेगा। उसके बाद दोस्तों बीइंग लगाना है तो लगा दीजिए बीइंग, और यहाँ पे भी थ्री वर्ब का ये चौथा रूप है ईटिंग और इसका तीसरा रूप होगा ईटेन, क्या होगा ईटेन। उसके बाद लगाना है बाय तो लगाइए बाय। उसके बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट में देखिए क्या है दोस्तों आई, और आई देखिए मैंने आपको अभी अभी बताया था यहाँ पे दोस्तों कि आई अगर लास्ट में जाएगा तो मी बन जाएगा और बीच में रहेगा तो माई बन जाएगा, अगर शुरुआत में रहेगा तो आई बन जाएगा। तो ये देखिए ये आई है दोस्तों शुरुआत में जा रहा है लास्ट में तो मी बन जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि ये भी आपको बहुत ही शानदार तरीका से समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट रूल की ओर बढ़ते हैं विदाउट देरी किए हुए। पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा वीडियो समझ में आ रहा है, सवाल और रूल्स समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। चलिए दूसरा रूल्स को देख लेते हैं। रूल्स नंबर थ्री है दोस्तों present perfect tense. Present perfect tense, present perfect tense. अब इसमें दोस्तों कैसे समझेंगे ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, एक्टिव फॉर्म को पहले पहचानेंगे तो इसका होता है सब्जेक्ट प्लस हैव या हैज प्लस V three plus object. ठीक है, अगर आपको हैव हैज दिखे और भी थ्री देखे तो समझ जाना है कि दोस्तों यह प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। ठीक है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, इसे हमें पैसिव फॉर्म में बनाना है तो बनाएंगे कैसे, समझिए बिल्कुल आसान है। ऑब्जेक्ट प्लस हैव या has plus been plus V three plus by plus subject, यहाँ पे सब्जेक्ट लगाना है। ठीक है, तो एक एग्जाम्पल चलिए देख लेते हैं विदाउट देरी किए हुए। इसका एग्जाम्पल जैसे I have finished the work, I have finished the work. तो दोस्तों ये समझिए ये क्वेश्चन आपको किस फॉर्म में दिया हुआ है, पहले आपको पहचानना है। हैव और हैज मिल गया, हैव हैज में से कोई एक मिल गया और फिनिश्ड ये वर्ब का तीसरा रूप है, तो आपको समझ जाना है कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का यह सवाल है और यह एक्टिव फॉर्म में दिया हुआ है, यानी कि एकदम शुरुआत में जो है ये सब्जेक्ट, ये हैव हैज मिल गया और ये आपका भी थ्री है और ये जो बच गया वो आपका ऑब्जेक्ट है दोस्तों। तो इसे हम बनाएंगे कैसे पैसिव फॉर्म में, तो दोस्तों पैसिव फॉर्म में कैसे बनाएंगे, तो देखिए इसका रूल्स लगा हुआ है, इस रूल्स को फ्लो करेंगे। ऑब्जेक्ट यानी कि इसका ऑब्जेक्ट क्या है, द वर्क, तो यहाँ पे लिखेंगे द वर्क। हैव हैज है तो लिखेंगे हैज, ठीक है, क्योंकि यह थर्ड पर्सन का सिंगुलर नंबर हुआ इसलिए हैज लगाएंगे। उसके बाद दोस्तों बीन है तो यहाँ लिखेंगे बीन। वर्ब का कहता है तीसरा रूप, वर्ब का तीसरा रूप होता है फिनिश्ड, तो दोस्तों फिनिश्ड लिख देंगे। उसके बाद देखिए लगाना है बाई, तो यहाँ लिखिए बाई। उसके बाद है सब्जेक्ट। अब सब्जेक्ट में देखिए दोस्तों आई है और आई का लास्ट वाला हो जाता है मी, तो यहाँ पे लिखेंगे मी और यह आपका आंसर हो गया। कितना आसान है देखिए। तो रूल्स को फ्लो करना है, ज़्यादा आपको कुछ याद नहीं करना पड़ेगा, कोई परिभाषा नहीं याद करना है और फटाफट बनाना है और ब्रिलियंट से भी ब्रिलियंट बनना है। अगर आप लोग जीरो लेवल में हैं, कुछ नहीं समझ में आता है, आपको ए बी सी डी का ज्ञान नहीं है voice का, तो दोस्तों यकीनन आपको आज के बाद इस वीडियो को देखने के बाद पार्ट बाय पार्ट वीडियो को देखिए voice का, आपको दोस्तों ए बी सी डी नहीं जेड तक ज्ञान हो जाएगा, यानी कि ए टू जेड आपको नॉलेज हो जाएगा voice के बारे में। और आज का लास्ट रूल्स देख लेते हैं, चलिए, और ये वीडियो ख़त्म हो जाएगा। इस रूल्स को देखने के बाद मैं आप लोगों को दोस्तों एक्सरसाइज 55 का मैं आप लोगों को पूरा क्वेश्चन डिटेल्स में कंप्लीटली कराऊंगा दोस्तों। चौथा रूल्स देखते हैं। चौथा रूल्स ये है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। क्या होता है चौथा rules? Present perfect continuous tense, continuous tense, present perfect continuous tense. अब कब समझेंगे कि ये क्वेश्चन जो दिया गया है वह प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है? तो दोस्तों इसका पहले हमें एक्टिव फॉर्म को पहचानना है। वो कैसे पहचानेंगे सर? तो सब्जेक्ट प्लस हैव या has plus been plus verb four, verb four का मतलब I N G plus object plus for या सिंस, फॉर या सिंस प्लस टाइम। अगर आपको इतना चीज़ में से कोई चीज़ जैसे हैव या हैज और बीन और वर्ब फोर आपको कहीं दिखता है सवाल में, तो आपको फटाक से फटाफट समझ जाना है ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का सवाल है एक्टिव फॉर्म में, और हमें बनाना है दोस्तों इसे पैसिव फॉर्म में। किसमें? पैसिव फॉर्म में। तो कैसे बनाएंगे दोस्तों? तो समझिएगा, सबसे पहले हम ऑब्जेक्ट लिखते हैं, तो लिखेंगे ऑब्जेक्ट प्लस हैव या हैज प्लस, जैसे हैव या हैज लिख लेंगे, उसके बाद बीन है तो लिखेंगे बीन, उसके बाद भी फोर से पहले हमें बीन के ठीक बाद लिखना है being, B E I N G, being plus V three plus, plus आपको लिखना है दोस्तों, ये लिख लीजिएगा सब्जेक्ट। सब्जेक्ट लिखने के बाद फॉर या सिंस, फॉर या सिंस प्लस टाइम, ठीक है, ये आपको लिखना है। तो उम्मीद करता हूँ कि मेरी बातें आप लोगों को बहुत ही शानदार तरीका से समझ में आ रहा होगा। तो चलिए एक एग्जाम्पल क्यों ना देख ले, जिससे कि और भी शानदार तरीका से ये हमें याद हो जाए, समझ में आ जाए। बनाते बनाते देखते देखते आपको याद हो जाएगा। एक छोटा सा एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो देखिएगा, दे हैव बीन, इस तरह से एग्जाम में सवाल देता है दोस्तों, they have been doing the, they have been doing the research for years, research for years.
कुछ भी सवाल आपको दे, अगर हैव या हैज बीन I N G आपको दिखाई देता है तो समझ जाना है ये present perfect, present perfect continuous tense का ये सवाल है। किस फॉर्म में? एक्टिव फॉर्म में ये सवाल दिया हुआ है और इसका जो आंसर होगा वह पैसिव फॉर्म में क्या होगा, इस तरह से बनाएंगे दोस्तों। ऑब्जेक्ट को पहले रखना है और ऑब्जेक्ट है क्या, देखिए ये आपका हो गया सब्जेक्ट, have has मिल गया तो ये हो गया आपको भी फोर, जो बच गया वह आपका हो गया ऑब्जेक्ट। क्या हो गया? ऑब्जेक्ट। और फॉर और सिंस तो आपको देखने को मिल गया। तो फॉर इयर्स है, बनाएंगे कैसे, इस हिसाब से, यानी कि the research, object रखना है तो ऑब्जेक्ट में क्या है, the research, तो लिखेंगे द रिसर्च हैज बीन, उसके बाद देख लीजिए हैज बीन लगा दिए, अब लगाना है बीइंग, बीइंग लगाना है दोस्तों, तो यहाँ पे लिखेंगे बीइंग। उसके बाद भी थ्री, वर्ब फोर है दोस्तों डूइंग, और इसका भी थ्री होगा डन। क्या होगा? डन। अगर आपको वर्ब फॉर्म्स में दिक्कत होता है, कहाँ पे डूइंग होगा, कहाँ पे डन होगा, कहाँ पे डज होगा, कहाँ पे डिड होगा, तो दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताइएगा। इसके बारे में मैं भी अलग से मैं एक वीडियो स्पेशल आपके लिए लेकर के आऊँगा, जिसमें सिर्फ वर्ब के बारे में मैं आप लोगों के साथ चर्चा करूँगा, ठीक है। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने भी थ्री लिख लिया। अब कहता है सब्जेक्ट को यहाँ पे रखिए, तो सब्जेक्ट है दे, तो दे का दोस्तों यहाँ पे डैम हो जाता है, जैसे आई वाला केस था तो समझ लीजिए दे दोस्तों अगर ऐसे शुरुआत में है तो दे, लास्ट में जाएगा तो डैम हो जाएगा, ठीक है। अगर बीच वाला है तो दोस्तों आपको देयर हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको शुरू में है तो दे लिखना है, शुरू में है तो देखिए दे है, अगर लास्ट में लिखना है तो डैम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लिख दिया सब्जेक्ट। अब आपको बचता है क्या, सब्जेक्ट लिखने के बाद फॉर या सिंस प्लस टाइम, तो जो चीज़ दिया हुआ है फॉर या सिंस के बाद वो चीज़ उतार देना है, ठीक है। फॉर ईयर्स है तो यहाँ पे हम लोग लिख लेंगे फॉर ईयर्स। इस प्रकार से आप लोग बना सकते हैं बिल्कुल शानदार तरीका से। एक एक रूल्स को, एक से चार तक के रूल्स को बहुत ही शानदार तरीका से आप अपने कॉपी में नोट्स कर लीजिए, कॉपी में नोट कीजिए, नोट्स बनाइए English grammar का वीडियो पार्ट बाय पार्ट करके, चैप्टर बाय चैप्टर करके, टॉपिक करके आप वीडियो नोट देख करके नोट्स बनाइए और दोस्तों शानदार तरीका से आप लोग अपना तैयारी करिए। एक और बात मैं आप लोगों को बता देता हूं, यदि आप लोग दोस्तों क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं तो दोस्तों घर बैठे आप लोग क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की तैयारी कर सकते हैं अपने यूट्यूब चैनल पर, क्योंकि यहाँ पे हिंदी मीडियम में बहुत ही शानदार तरीका से टेंथ और ट्वेल्थ का तैयारी कराया जाता है, बिल्कुल free of cost all subject दोस्तों, ऑल सब्जेक्ट का यहाँ पे तैयारी कराया जाता है। तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। उम्मीद करता हूँ कि मेरी सारी जानकारी आप लोगों को पता चल गया होगा। नरेशन का पार्ट है दोस्तों, नरेशन का जो पार्ट है वह हमारे चैनल पर चल रहा है, अलग से इसका प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप लोग अगर नहीं देखे हैं तो जा कर के देख सकते हैं। मैथ सब्जेक्ट का अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हैं क्लास टेंथ का तो मैथ देख सकते हैं। साइंस का लगातार वीडियो आ रहा है वो आप देख सकते हैं। सोशल साइंस का यानी कि एसएसटी का वीडियो आ रहा है वो देख सकते हैं। मैथ, साइंस और सोशल साइंस। अगर आप लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की तैयारी चाहते हैं तो दोस्तों आपको चैनल पर क्लास टेंथ का जो है साइंस का और सोशल साइंस का जो है ऑब्जेक्टिव लगातार दिया जा रहा है। साइंस का दोस्तों मैं टोटल 10 पार्ट ही आपको बताऊंगा। एक पार्ट में आपको 40 क्वेश्चन नज़र आएंगे और 10 पार्ट में आपको 400 क्वेश्चन नज़र आएंगे। अगर आप लोग 400 क्वेश्चन को कंप्लीट कर लेते हैं तो दोस्तों 100% जो है आपको 2021 के एग्ज़ाम में एक भी क्वेश्चन आपको बाहर देखने को नहीं मिलेगा। यही 400 क्वेश्चन में आप लोगों को 100% सारा क्वेश्चन टकरा जाएगा, आ जाएगा, मिल जाएगा। और 2021 के एग्ज़ाम में दोस्तों ऑब्जेक्टिव में 40 में 40 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोग कंप्लीट कर पाएंगे, एक भी क्वेश्चन आपको नहीं छूटेगा। ठीक इसी प्रकार से एसएसटी का भी यही काम है। और मैंने दोस्तों साइंस का जो है 3 पार्ट बना दिया है और सोशल साइंस का 2 पार्ट बना करके प्लेलिस्ट में डाल दिया है, अगर नहीं देखे हैं तो जा करके देख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये सारी बातें आपको छोटी-छोटी मगर मोटी बातें समझ में आया होगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।